सब्सक्राइब कीजिए DHYEYA IAS channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
बीते 10 नवंबर को निर्वाचन आयोग को एक अलग ऊंचाई तक ले जाने वाले शख्स और पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त TN Seshan का निधन हो गया। श्री शेषन 87 साल के थे। वे 1990 से 1996 तक मुख्य चुनाव आयुक्त रहे। शेषन अक्सर मजाक में कहते थे कि मैं नाश्ते में राजनीतिज्ञों को खाता हूं। DNS में आज हम आपको TN Seshan के बारे में बताएंगे, साथ ही उनके द्वारा लागू चुनाव सुधारों के बारे में भी चर्चा करेंगे। TN Seshan का जन्म 15 दिसंबर 1932 को केरल के पलक्कड़ जिले के तिरुनेले नामक स्थान में हुआ था। इनका पूरा नाम तिरुनेले नारायण अय्यर शेषन था। वे 6 भाई बहनों में सबसे छोटे थे और उनके पिता पेशे से एक वकील थे। उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा Basel Evangelical Mission Higher Secondary School से पूरी करने के बाद गवर्नमेंट विक्टोरिया कॉलेज पलक्कड़ से इंटरमीडिएट पास किया। उसके बाद मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज से भौतिकी में स्नातक करके उन्होंने वहां बतौर लेक्चरर सेवा देना प्रारंभ किया। साल 1953 में उन्होंने मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज छोड़ दिया और 1955 में भारतीय प्रशासनिक सेवा की परीक्षा पास कर तमिलनाडु कैडर ज्वाइन कर लिया। सिविल सेवा में आने के बाद वे हार्वर्ड विश्वविद्यालय में अध्ययन करने चले गए, जहां उन्होंने पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल की। सिविल सेवा में रहते हुए उन्होंने कई विभागों और मंत्रालयों में काफी उम्दा काम किया, जिसके लिए उन्हें काफी ख्याति भी मिली। साल 1989 में उन्होंने 18वें कैबिनेट सचिव के रूप में पदभार संभाला। कैबिनेट सचिव भारतीय सिविल सेवा में सबसे ऊंची पदवी मानी जाती है। उसके बाद उन्हें योजना आयोग में स्थानांतरित कर दिया गया। साल 1990 में उन्हें 10वें मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया और वे 12 दिसंबर 1990 से 11 दिसंबर 1996 तक इस पद पर बने रहे। इस दौरान शेषन ने चुनावी संस्कृति में चल रहे करीब 100 से अधिक गड़बड़ियों और कुप्रथाओं में सुधार किया। इसमें चुनाव आचार संहिता लागू करना, मतदाताओं के लिए मतदान पहचान पत्र जारी करना, चुनाव के उम्मीदवारों के खर्च की सीमा तय करना और जिस राज्य में चुनाव हो रहा है वहां दूसरे राज्यों के चुनाव अधिकारियों की नियुक्ति करने जैसे अहम कदम शामिल रहे हैं। उन्होंने मतदाताओं को रिश्वत देने या डराने, चुनाव के दौरान शराब का वितरण करने, प्रचार के लिए सरकारी मशीनरी का उपयोग करने और मतदाताओं को जाति या संप्रदाय के आधार पर उकसाने जैसे चुनावी विसंगतियों पर काफी सख्ती दिखाई। इसके अलावा श्री शेषन ने चुनाव प्रचार के लिए पूजा स्थलों का उपयोग करने और लाउडस्पीकर का उपयोग करने जैसी कुप्रथाओं पर भी लगाम सा लगा दिया था। सरकारी सेवाओं के लिए उन्हें 1996 में Ramon Magsaysay अवार्ड से सम्मानित किया गया था।
यहां पर शेषन के जीवन से जुड़े एक वाक्य का जिक्र करना काफी रोचक होगा। दरअसल सेवा के दौरान एक बार उन्हें तमिलनाडु में बतौर ट्रांसपोर्ट कमिश्नर नियुक्त किया गया। उस पोस्टिंग के दौरान करीब 3000 बसें और 40,000 कर्मचारी उनके नियंत्रण में थे। किसी बात को लेकर एक ड्राइवर ने शेषन से कहा, आप ना ही बस के इंजन के बारे में कुछ जानते हैं और ना ही बस ड्राइविंग के बारे में, तो आप ड्राइवरों की समस्या को कैसे समझ पाएंगे। शेषन ने इसको एक चुनौती के रूप में स्वीकार किया। उन्होंने बस के इंजन को खोलकर दोबारा फिट करना सीखा। एक बार तो उन्होंने बीच सड़क पर ड्राइवर को रोककर स्टीयरिंग संभाल लिया और यात्रियों से भरी बस को 80 किलोमीटर तक चलाकर दिखाया। रिटायर होने के बाद उन्होंने देशभक्त नाम से एक ट्रस्ट बनाया। साल 1997 में वे राष्ट्रपति का चुनाव भी लड़े, लेकिन KR Narayan से हार गए। उसके 2 साल बाद कांग्रेस से टिकट पर उन्होंने लालकृष्ण आडवाणी के खिलाफ चुनाव भी लड़ा, लेकिन उसमें भी पराजित हुए। शेषन को आजाद भारत के एक ऐसे नौकरशाह के रूप में याद किया जाएगा जिसके पास खुद की एक मौलिक सोच थी और जो देश में पारदर्शिता और निष्पक्षता के लिए विवादित निर्णय लेने में भी नहीं डरते थे। उनके आलोचक तो उन्हें सनकी तक कहा करते थे, लेकिन उनके सनक ने उन्हें लोक सेवा के इतिहास में मील का एक पत्थर बना दिया।